So hello guys, welcome to my channel, मैं हूँ आपका दोस्त और होस्त आयूश और इस वीडियो में मैं सोसल मेडिया से रिलेटेट इंट्रेस्टिंग न्यूस कवर करने वाला हूँ और हाँ गाइस आज के इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि मैंने बहुत सारा इंट्रेस्टिंग न्यूस कवर किया है इस वीडियो में तो चलि यह स्टार्ट करते हैं फॉर्स न्यूस से तो मैं बात करने वाला हूँ शीवम सिंग राजपूत के बारे में पड़ ले लिख ले थोड़े पैसे कमाएगा और अमीर बनेगा अमीर बनेगा इस समझ तो गए होगा आप है होते जो रहे हो साल मैं कब से टिक टॉक का फॉर्यू सेक्शन स्क्रोल करते जा रहा हूं एक दिए क्यूट लड़किया है पतानी कब से टिक टॉक की वीडियो स आए हाए हैंसम बॉई हलो गाइस देखो मेरी सकल कैसी भैरंड है क्यूट लड़किया कहां पे मेरी सकल पर आके हग दो ताकि मेरी सकल और भी ज़दर तटी लगे अरे डीचर तो इसको कंटेंड क्यते है बहें सडी का अगर इसको कंटेंड केते रहा तो कि बॉलना ही नहीं है अभी रिसेंटली एक कॉल रिकोर्डिंग वायरल हो रही है पता ना किसकी क्या एक कुछ लोगों की वज़े से रहे टिक टॉक का नाम बद्राम होता है मेरा नाम मेरी जो भडास्ती सारी मैंने एक वीडियो के अंदर निकाल दी मैंने तो और वीडिय अधिया सब देते मना नहीं है लेकिन जो मर्द होते है वह चाती पर देते सीथा सीने पर मूंपे आके और जो नामर्द होते हो पीट पीछे देते तेरे जैसे तो कौन है सोचियल मीडिया इंफ्लूएंसर कमसे कभी नाटक तो मच्चोधा कर सोचियल मीडिया पर आके भगवान का बंदा हूं मैं गाली ने दूंगा मैं मस्लिया बनूंगा मैं लड़कियों की सेवा करूँ आप यहां देखो इसकी भी कोई गल्ती निया इसकी यूट्यूब पे यूनिक तेरे साब से जो तेरे को अच्छा लगा और वाइरल जाना ची है वैसा कुछ तो मैंको भेज दी अगर फिर मैं एडिट करके मेरा बना के डालना हूं शेरिंग इसकेरिंग नो ब्रो चलो जल्दी यल्दी भेजो अभी सुधरेंगे नहीं यह कती जाहिलों की बस् कैप्टेन निक के बारे में तो रिसेंटली कैप्टेन निक एक वीडियो अपलूट किया है जिस पर वो इस पूरे टिक टॉक वर्सिस यूटूब कॉंट्रोवर्सी के उपर बात करती है तो इस वीडियो में उन्होंने बेसिकली काफी सारे चीजों के बारे में बात किया ह आमेद is a big name in this TikTok world उसको पता है, उसके बहुत सारे followers है, fans है तो वो directly उन दो जन को भी बोल सकता था तो उसमें Carrie को जाके इंक्लूड करने के जुरूरत नहीं थी Carrie को आप इंक्लूड कर भी रहो that means आप पुरी roasting community को एक message दे रहो अपने तरफ से आपका मेरा किसी का भी opinion matter नहीं करता है तो चलिए बात करते हैं next news के बारे में तो मैं बात करने वाला हो TikTok के बारे में तो यहापर क्या हुआ कि इस TikTok versus YouTube controversy के बाद Google Play Store पे TikTok के ratings बहुत कम हो गये हैं आप screen पे देखी सकते हो, सिर्फ 2.6 है ratings और इस controversy के पहले TikTok के ratings 4.5 थे तो चलिए बात करते हैं next news के बारे में तो मैं बात करने वालो फैजल सिद्धिकी और acid attack controversy के बारे में तो यहापर क्या हुआ कि फैजल सिद्धिकी ने एक video upload किया था जिसके उपर allegations लगा है कि वो video acid attack को promote करता है तो guys पहलो तो आप फैजल सिद्धिकी का वो video देख लीजे तो इस video के उपर react करते हुए लक्षमी अगरवाल जो के खुद एक acid attack survivor है वो अपने TikTok ID पे कुछ यह कही यह video फैजल सिद्धिकी के लिए फैजल जी आप अपने आपको क्या समझते है जिस तरीके से आप acid attack को promote कर रहे है कि एक लड़की ने मना किया और उसके उपर आप acid डाल दे आपको कितने सारे लोग follow करते है और आप अपने वीडियो के थूँ इतने गंदे message दे रहे है आपको पता भी है कि acid के एक बूंद से कितना दर्द होता है आप ये चहरा देख रहे है ये acid attack से ही हुआ है समझ में आई आप एक बूंद एक बूंद ना acid अपनी ना उंगली में डाल के देखे तब आपको समझ में आएगा कि acid attack का दर्द होता क्या है और आप creator है आप इस तरीके के creator है ये सोच भी नहीं सकती कि TikTok ऐसे लोगों को भी creator बना सकता है क्या creativity कर रहे हैं आप अपने वीडियो के थूँ अगर आपको famous ही होने ना तो अच्छे वीडियो बनाके famous होईए ऐसे वीडियो बनाके नहीं हम दिन रात मेहनत करके violence में रोकने की कोशिश कर रहे हैं और आप violence इसके बाद फैसल सिद्धिगी अपने Instagram पे एक post किये थे जिसमें वो इस पूरे matter के उपर react किये थे तो अगर आपको पढ़ना है तो आप pause करके पढ़ सकते हो फिर भी मैं आपको एकदम short में समझा देता हूँ कि फैसल सिद्धिगी क्या कहे so basically वो कहे कि वो acid attack को नहीं वो make-up artist के art को promote करने के लिए वो video बनाये थे और उस video में जो उनके हाथ में था वो सिर्फ और सिर्फ पानी ही था ऐसा भी कहे वो इसके बाद उन्होंने एक similar make-up वाला video दिखाया जिसमें वो लड़की एक similar make-up की हुए थी और ये video सिर्फ make-up को portrait करने के लिए ही बनाई गई थी ऐसा भी कहे फैसल सिद्धिगी तो गाइस इसके बाद में आपका क्या opinion है मुझे comments में जरूर बताना तो चलिए बात करते हैं next news के बारे में तो मैं बात करने वालो अविस दरबार के बारे में तो अविस दरबार ने complete कर लिया है 25 million followers on TikTok So my hearty congratulations to Awish Darbar So उनके 25 million followers के regarding वो ये video share किये थे तो इस video के caption में उन्होंने thank you कहके लिखा है कि Everybody makes mistakes हम humans है and if God can forgive so can we तो ये message देख के मुझे लगा कि वो mistakes कहके उनके YouTube वसे टिक टॉक के opinion को refer कर रहे हैं तो इससे related आपको क्या लगता है मुझे comments में जरूर बताना तो चलिए बात करते हैं next news के बारे में तो recently हिंदुस्ता निभाव अपने IG TV पे एक video upload किये थे जिस पे वो शाइद अफरीदी के बारे में बात किये हैं तो उनके video से एक छोटा सा part आप भी देख लीजे आपको क्या लगता है मुझे comments में जरूर बताना और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो like, comment, share और subscribe करके bell icon प्रेस कर देना थांक्स वर वाच्छिंग